Next question, question says, तीन बार आपसे NEET में पूछा जा चुका है। Question says a parallel plate capacitor has a uniform electric field E in the space between the plates. If the distance between the plates is small d and area is A, energy stored in the capacitor कितना होएगा? ये हमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं। बहुत ही सिंपल सवाल है, डेफिनेशंस पे जाएगा। सो, ये आपकी अगर कैपेसिटर कॉन्फ़िगरेशन है कि यहाँ plus A, sorry plus Q और माइनस क्यू दिया हुआ है, एरिया ए और डिस्टेंस डी है। हमें ये पता है कि एनर्जी uh, जो होएगी वो होएगी आपकी energy density multiplied by volume, alright. और एनर्जी डेंसिटी हमें पता है कि वो होती है half epsilon E square multiplied by, अगर कैपेसिटर का वॉल्यूम लिखेंगे तो वो आ जाएगा A D. So based on this हम कह सकते हैं कि option number C half epsilon E square A D would be the right answer. अगर आपको एनर्जी डेंसिटी का मेथड मान लीजिए एग्जाम हॉल में नहीं चमका और लगा कि हम फंस गए हैं, समझ नहीं आ रहा है, एनर्जी डेंसिटी याद नहीं आया, उस केस में हम एक और चीज़ यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं कि यहाँ जो आपका कैपेसिटेंस है उसको हम लिखते हैं C is equal to epsilon A by D, और उसी को हम उसके बाद हम कर सकते हैं हाफ सी वी स्क्वायर। सो आपकी एनर्जी जो होएगी, एनर्जी उसको आप लिख सकते हैं हाफ सी वी स्क्वायर, और सी में तो हम ये वैल्यू यूज़ कर सकते हैं, तो half epsilon A divided by D multiplied by V square. Now अब यहाँ पे हम वी को लिख सकते हैं ई डी, सो वी की जगह हम लिख सकते हैं electric field multiplied by D, तो इसका स्क्वायर। जब इसको हम थोड़ा सा मैनिपुलेट करेंगे तो इससे भी अपना आंसर सेम आ जाएगा। हाँ, ये हो जाएगा हाफ एप्सिलॉन नॉट, ये हो जाएगा ई स्क्वायर और एक डी कैंसिल हो जाएगा, A divided by multiplied by D, right. So same काम करने का डिफरेंट तरीका हो सकता है। जो मेथड इनमें से बेस्ट मेथड कौन सा होगा, अगर आप मुझसे पूछेंगे बेस्ट मेथड होगा जो चमक जाए एग्जाम हॉल में, दोनों से सही आंसर आएगा, राइट। सो इसका answer, correct answer will be option number C.